दोस्तों, आपका मोगरा का प्लांट भी कुछ इस तरह से हरा भरा घना हो जाएगा, ढेरों कलियों ढेरों फूलों से लद जाएगा अगर आप ये वीडियो पूरा देख लेते हैं। अगर नहीं देखते हैं तो आप भूल जाइए कि आपका पौधा भी कुछ इस तरह से हरा भरा घना होगा और अच्छे से फूल देगा। तो चलिए हम अपना आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो अभी आप इस मोगरे के पौधे की कंडीशन देखिए, कुछ इस तरह से ये मोगरा का प्लांट दिखाई दे रहा है जिसमें कोई भी कली नहीं है, सिर्फ हमें इसमें जो है ग्रोथ दिखाई दे रही है। मैंने कुछ दिन पहले इस प्लांट की जो है स्टेम प्रूनिंग कर दी थी। स्टेम प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी है। आप लाइट प्रूनिंग कभी भी कर सकते हैं, लेकिन हार्ड प्रूनिंग आप फरवरी मार्च में करिए। तो प्रूनिंग के बाद जो है इस तरह से न्यू शूट्स निकलेंगी और जितनी ज़्यादा न्यू शूट्स निकलेंगी उतने ही ज़्यादा फ्लावर प्लांट प्रोड्यूस करेगा। तो स्टेम प्रूनिंग आप जो है फरवरी में कीजिए, मार्च में कीजिए। लाइट प्रूनिंग आप अप्रैल मई जून जुलाई में कभी भी कर सकते हैं। अब जो है खाद देने की बात करते हैं, हमने इसमें क्या खाद ऐड करनी है। ज़्यादातर हमारे जितने भी गार्डनर हैं उनके पास ऑर्गेनिक में जो है गोबर खाद वगैरह ही रहती है। उसके अलावा केमिकल में भी खाद कुछ गार्डनर्स के पास रहती है, लेकिन केमिकल खाद का ज़्यादा यूज मोगरा के प्लांट को जो है ले डूबता है और वही गलती ज़्यादातर मेरे गार्डनर दोस्त करते हैं। तो आप वो गलती ना करें, केमिकल की बजाय आप ऑर्गेनिक पर फोकस दें। तो अभी हमने क्या करना है, मोगरा के प्लांट को फरवरी महीने में, मार्च महीने में या फिर कभी भी विंटर सीजन को छोड़ करके समर सीजन में, रेनी सीजन में, स्प्रिंग सीजन में, फरवरी मार्च में आपने जो है टॉप सॉइल में हल्की गुड़ाई करते हुए साइड साइड से मिट्टी को निकाल लेना, जैसे कि मैं अभी निकाल रहा हूँ। तो ये मिट्टी निकालने के बाद आपको खाद ऐड करनी है। अगर आपके पास केमिकल खाद है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपके पास केमिकल नहीं है तो सिर्फ आप ऑर्गेनिक खाद का यूज करें। मिट्टी निकाल लें आप। मिट्टी निकालने के बाद आप जो हैं आधा केजी के लगभग या फिर 300-400 ग्राम के लगभग आप फुली डीकम्पोज्ड गोबर की खाद लें। फिर चाहे वह गाय का गोबर हो या भैंस का गोबर हो, गोबर होना चाहिए डीकम्पोज्ड, कच्चा ताज़ा गोबर नहीं होना चाहिए। तो आपने गोबर खाद लेनी है और साइड साइड की मिट्टी निकालने के बाद पोट में ऐड कर देना है। इतना सा आपको काम करना है। फरवरी मार्च महीने में या फिर मई जून जुलाई अगस्त सितंबर महीने में आप कभी भी कर सकते हैं। तो ये इतना काम करने के बाद आपने जो मिट्टी निकाली है उस मिट्टी को वापस से उसी पोट में डाल देना है और इसके बाद आपने भरपूर मात्रा में पानी देना। और प्लांट को सबसे इम्पोर्टेंट है, मोगरा के प्लांट को दिन भर धूप आती हो ऐसे स्थान पर रखिए या फिर पाँच से छः घंटे की धूप आती हो ऐसे स्थान पर रखिए। अगर आप जो है छायादार जगह पर रखेंगे तो आपका प्लांट अच्छी ग्रोथ नहीं करेगा, फ्लावरिंग भी नहीं करेगा। तो यहाँ हमने दोस्तों खाद देने का काम कर दिया है कंप्लीट। अब हम पानी दे रहे हैं। अब बात कर लेते हैं पानी की। प्लांट को तो फुल टू पार्शियल सन आप रखिए, लेकिन पानी देने की बात करें तो आप जो हैं मिट्टी में मॉइस्चर को मेंटेन रखने की कोशिश करें। हर रोज़ थोड़ा थोड़ा पानी देते रहिए जिससे कि मिट्टी में कंटिन्यू मॉइस्चर बना रहे। कभी भी टॉप सॉइल जो है पाँच से छः इंच की गहराई तक ड्राई हो जाए उसके बाद आप पानी दें, ऐसा ना करें। आप आप जो हैं मिट्टी में मॉइस्चर को मेंटेन रखें। इतना काम आपको करना है केयर टिप्स के नाम पर, वाटरिंग के नाम पर, Fertilizer के नाम पर। तो अभी आप ये फर्स्ट अपडेट देख सकते हैं। जब हमने इसमें Fertilizer ऐड किया था, गोबर खाद डाली थी, उस वक्त इसमें कोई भी कली नहीं थी। अभी आप क्या देख रहे हैं, हर एक स्टेम में आपको जो है कलियां दिखाई दे रही हैं, ढेरों की संख्या में कलियां बनती चली जा रही हैं। प्लांट को आपने जो है फुल सन में रखना है, फिर पार्शियल सन में रखना है। मिट्टी में मॉइस्चर को मेंटेन रखना है, बहुत ज़्यादा मिट्टी को ड्राई होने पर पानी नहीं देना है। मिट्टी में मॉइस्चर को कंटिन्यू मेंटेन रखिए, हर रोज़ थोड़ा थोड़ा पानी देते रहिए, तो आपका पौधा भी जब बहुत ही जल्दी इस तरह से कलियों पर आ जाएगा। अभी दोस्तों आप देख रहे हैं हमारे इस मोगरा के प्लांट में जो है कलियां जो आ रही हैं वो खिलना शुरू हो गई हैं। दोस्तों कंटेंट चाहे पुराना हो या नया वो ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी है सही समय पर सही जानकारी का मिलना। तो अभी आप इस अपडेट में देखिए दोस्तों, हमारा मोगरा का प्लांट कितना हरा भरा है, कितना घना है, कितनी ढेरों कलियों से लदा हुआ है और हर रोज़ ढेरों की संख्या में फूल खिल रहे हैं। फूल खिलने के बाद जो स्पेंट हो जा रहे हैं फ्लावर वो भी जो है ड्रॉप हो जा हो रहे हैं हर रोज़। तो ढेरों की संख्या में हर रोज़ फ्लावर ब्लूम हो रहे हैं, कलियां बन रही हैं, स्पेंट हुए फ्लावर ड्रॉप हो रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा, कंटेंट नया हो या पुराना उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन फ़र्क तब पड़ेगा अगर सही समय पर सही जानकारी ना मिल पाए। भले ही ये मेरा कंटेंट लास्ट ईयर का है, लेकिन अभी जो समय चल रहा है फरवरी महीना, मार्च महीना, तो इस समय जो मैंने इसका वीडियो में काम करके दिखाया है वो आप यदि कर लेते हैं तो आपका प्लांट भी विद इन मंथ आपका प्लांट भी कुछ इस तरह से अच्छी ग्रोथ पर होगा, अच्छी फ्लावरिंग पर होगा। तो आप जो हैं ये काम जितना जल्दी हो सके करिए और जो है जितनी जल्दी हो सके प्लांट को फुल टू पार्शियल सन कहीं पर भी प्लेस करिए, शेडेड प्लेस से हटा करके। और आपके मन में यदि कोई सवाल हो या सुझाव हो इस वीडियो को लेकर तो कमेंट करिएगा, मैं जितनी जल्दी होगा रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और नए हैं तो इसी तरह के गार्डनिंग रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए, गार्डनिंग रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, gardening in pot चैनल को, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले सभी गार्डनिंग रिलेटेड वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको भी फ्री में मिलते रहें और आप भी उन वीडियोज़ को देखकर गार्डनिंग कुछ नया नया सीख सकें। Thanks for watching, happy gardening.